हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है मुकेश। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने स्मार्टफोन का antutu score benchmark कैसे निकाल सकते हो। तो दोस्तों, antutu score होता क्या है, आपने किसी भी अनबॉक्सिंग चैनल पर आपने सुना होगा, देखा होगा वहां पर कि इस डिवाइस का antutu score इतना निकल कर आता है। तो दोस्तों, ये antutu score कहाँ से निकलते हैं, कैसे निकलते हैं और ये सब कैसे करते हैं, ये पूरा इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि दोस्तों, आप अगर किसी भी डिवाइस का, दोनों डिवाइस का आप कंपैरिजन करते हो परफॉर्मेंस वाइज, तो वहाँ से आप ये पता कर सकते हो कि किस डिवाइस का परफॉर्मेंस कितना है और किसका कम है और किस, किस सॉरी किसका ज़्यादा है। तो वहाँ पर जिस भी डिवाइस का antutu score ज़्यादा निकल कर आता है उसकी परफॉर्मेंस भी ज़्यादा ही होती है। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में पूरा डिटेल से बताने वाला हूँ, तो वीडियो पर एंड तक बने रहे। तो चलिए अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर आपको मैं ले चलता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फ़ोन का क्रोम ब्राउज़र ओपन करना होगा। यहाँ पर मैंने मोबाइल फ़ोन का क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया। इसके बाद यहाँ पर आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिलता होगा, ऊपर थ्री डॉट का के ऊपर आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको डेस्कटॉप साइट ओपन कर लेना होगा। ठीक, इसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना होगा, टाइप करना होगा antutu, N two antutu. यहाँ पर लिखा हुआ आ गया है ऑलरेडी antutu benchmark, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। ठीक है, यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो फर्स्ट नंबर पर antutu benchmark लिखा हुआ आया है, नो your Android better, तो इस फर्स्ट वाली वेबसाइट के ऊपर आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा, antutu बेंच बेंचमार्क। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो दोस्तों आपके सामने ऐसा इंटरफेस खुलकर आएगा। तो यहाँ पर आपको मैं थोड़ा जूम करके बता देता हूँ। यहाँ पर आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आपको जो होम के पास में रैंकिंग का ऑप्शंस आपको दिखाई देता होगा, तो यहाँ पर आपको रैंकिंग के ऊपर क्लिक करना होगा। रैंकिंग के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर सभी डिवाइस की लिस्ट ओपन हो जाएगी। परफॉर्मेंस वाइज यहाँ पर रैंकिंग दे रखी है। ठीक, तो यहाँ पर आप, ये आपको शायद नहीं दिखाई देता होगा, मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखा दूँ। ये आप देख सकते हो नंबर वन पर अभी फ़िलहाल में हुआवे का मेट चार फोर्टी प्रो, यहाँ पर इसका antutu score यहाँ पर देख सकते हो छः लाख सत्तावन हज़ार, सबसे ज़्यादा है। ठीक, हाईएस्ट। फिर यहाँ पर I Q का है नियो थ्री, इसका छः हज़ार छियालीस सॉरी छः लाख छियालीस हज़ार। और यहाँ पर ओप्पो फाइंड एक्स टू को प्रो का यहाँ पर छः लाख दस हज़ार। इसी तरह से मतलब रैंकिंग वाइज यहाँ पर सभी के antutu score दे रखे सभी डिवाइस के। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपका फ़ोन कौन सा है। तो यहाँ पर आपके फ़ोन को देखना होगा, यहाँ पर आपका डिवाइस यहाँ पे देखना होगा कि आपका डिवाइस कितने नंबर पर आ रहा है, ठीक। तो मैं एग्जांपल के लिए बता दूं कि मैं Redmi Note 7 Pro smartphone use करता हूं। तो मैं यहाँ पर Redmi Note 7 Pro smartphone यहाँ पे देखना पड़ेगा मुझे कि मेरा डिवाइस कितने नंबर पर है। ये सभी परफॉर्मेंस वाइज यहाँ पर लिस्ट है, जो सबसे ज़्यादा जिसका antutu score है उसको वो लिस्ट में सबसे ऊपर है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि Redmi Note 9, Note 10, यहाँ पर Redmi Note 7 का यहाँ पर बता रहा है, ठीक। मुझे Redmi Note 7 Pro का देखना है। ये यहाँ पर आप देख सकते हो 82 नंबर पर है Redmi Note 7 Pro। यहाँ पर मेरा antutu score मेरे डिवाइस का निकल कर आता है 2,11,000। और यहाँ पर दोस्तों आपको एक और बता देता हूँ, यहाँ पर आप अगर जैसे आप कोई एंड्रॉयड सॉरी एप्पल का डिवाइस यूज़ करते हो कोई मोबाइल फ़ोन, तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड का भी ऑप्शंस मिलता है। यहाँ पर एंड्रॉयड, एंड्रॉयड के पास में आईओएस, तो यहाँ पर आपको आईओएस के ऊपर क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर टोटल सारे, अब यहाँ पर आप देख सकते हो एप्पल के जितने भी डिवाइस है उनका, उनकी लिस्ट यहाँ पर शो हो जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हो रैंकिंग वाइज। तो आईपैड प्रो का यहाँ पर दिखा रहा है कि आईपॉड, आईपैड प्रो यहाँ पर 7,19,000 यहाँ पर उसका टोटल स्कोर आता है AnTuTu score iPad, iPad Pro 4 का। इसी तरह से यहाँ पर आप किसी भी आईफोन, आईफोन ट्वेल्थ प्रो मैक्स तो 6,48,000। इसी तरह से आप देख सकते हो आपका डिवाइस जो भी हो उसको आप यहाँ से आपके हिसाब से यहाँ पे देख सकते हो। और दोस्तों यहाँ पर सीपीयू प्लस जीपीयू सभी दे रखा है, देख सकते हो आपके मोबाइल फ़ोन का सीपीयू कितना है और आपके मोबाइल फ़ोन का जीपीयू कितना। तो सीपीयू यहाँ पर दे रखा है कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट, और जीपीयू का मतलब होता है कि ग्राफिक्स प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। तो ये भी यहाँ पर इनका भी नंबर यहाँ पर दे रखा है कि आपके मोबाइल फ़ोन का ये भी कितना निकल कर आता है। तो यहाँ से दोस्तों इसी तरह से आप पता लगा सकते हो कि आपके मोबाइल फ़ोन का antutu score कितना निकल कर आता है। और दोस्तों जाहिर सी बात है कि अगर जिस, वो जिस भी स्मार्टफोन का antutu score ज़्यादा है वह परफॉर्मेंस वाइज मतलब अच्छा ही परफॉर्म करेगा, ठीक है। तो I hope दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा भी नॉलेज मिला हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके कर लें और पास में बेल का आइकन है घंटी उसे भी दबा दें ताकि मेरे हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। तो सो फ्रेंड्स मिलते हैं कोई नेक्स्ट नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।